बिहार के बाद एमपी में बड़ा घोटाला, बच्चों को फ्री दिए जाने वाले राशन में घोटाला, जानिए क्या और कैसे हुआ पूरा खेल। मध्य प्रदेश में अकाउंटेंट जनरल की ऑडिट रिपोर्ट के सामने आने के बाद बड़ा खेल सामने आया है। बताया जा रहा है कि ये घोटाला बिहार के चारा घोटाले की तर्ज पर ही किया गया है। अकाउंटेंट जनरल की ऑडिट रिपोर्ट के अनुसार ये घोटाला पोषण आहार बांटने के मामले में किया गया है। ऑडिट में पाया गया है कि लाभार्थियों की संख्या में भारी वृद्धि हुई थी। साथ ही स्कूटर, बाइक और ऑटो को ट्रक के रूप में सूचीबद्ध कर दिया गया, जिससे माल को ढोया गया है। वहीं इस घोटाले के सामने आने के बाद एजी ने राज्य सरकार, मुख्य सचिव को कथित घोटाले की जांच एक स्वतंत्र एजेंसी से कराने को कहा है। साथ ही अधिकारियों को जिम्मेदारी तय करने को कहा है। एजी की रिपोर्ट में ये गड़बड़ी महिला एवं बाल विकास विभाग में हुई है। ये विभाग सीएम ShivrajSinghChouhan के अधीन है। दरअसल टाइम्स ऑफ इंडिया की एक रिपोर्ट के अनुसार 2018 और 19 में स्कूल शिक्षा विभाग ने स्कूल के बाहर किशोर लड़कियों की संख्या 9000 होने का अनुमान लगाया था, लेकिन महिला एवं बाल विकास विभाग ने बिना कोई आधारभूत सर्वेक्षण किए उनकी संख्या 36.8 लाख होने का अनुमान लगाया था। ऑडिट में 2019 से 2021 के दौरान डेटा हेरफेर के स्पष्ट संकेत मिले, जिससे 110.83 करोड़ लोगों के टीएचआर का नकली वितरण हुआ है। इसके साथ ही एजी के ऑडिटरों को 821.8 मीट्रिक टन टीएचआर की नकली आपूर्ति का भी संदेह है, जिसकी कीमत चार दशमलव पिचानवे करोड़ रुपए है। इसके साथ ही दो दशमलव छियानवे करोड़ रुपए के मूल्य के चार सौ उन्यासी दशमलव चार मीट्रिक टन एनटीएचआर को उन ट्रकों पर ले जाया गया जो मौजूद ही नहीं है। वहीं रविवार को देर रात सरकारी सफाई में कहा गया है कि महिला एवं बाल विकास विभाग के पहले ही सुधारात्मक उपाय कर चुका है। किशोर लड़कियों का सर्वेक्षण फिर से किया गया है और लाभार्थियों की संख्या 2018 और 19 में 2.6 लाख से घटकर 2020 और 21 में 1.28 लाख हो गई। 2021 में केवल 15,000 बच्चे ही हैं। ये विभाग के मंत्री के रूप में सीएम के निर्देश पर किया गया था। इसमें कहा गया कि 2022 और 23 में केवल 8600 लड़कियां ही इस श्रेणी में मिली हैं। इसमें कहा गया है कि ओओएसआरजी पर आधारभूत सर्वेक्षण किया गया और केंद्र को आंकड़े सौंपे गए। सभी लाभार्थियों के नाम और आधार का सत्यापन किया जा रहा है। इसके साथ ही कहा गया है कि टीएचआर के उत्पादन और उपयोग की निगरानी न्यूट्रिशन ट्रैकर ऐप और संपर्क ऐप के माध्यम से की जा रही है। इससे पारदर्शिता आई है।
जांच रिपोर्ट में भोपाल, छिंदवाड़ा, धार, झाबुआ, रीवा, सागर, सतना और शिवपुरी जिलों में करीब सत्तानवे हजार मैट्रिक टन पोषण आहार स्टॉक में होना बताया था, जबकि करीब सतासी हजार मैट्रिक टन पोषण आहार बांटना बताया, यानी करीब दस हजार टन आहार गायब था। इसकी कीमत करीब बासठ करोड़ रुपए है। इसी तरह शिवपुरी जिले के दो विकास खंडों खनियाधाना और कोलारस में सिर्फ आठ महीने के अंदर पांच करोड़ रुपए के पोषण आहार का भुगतान स्वीकृत कर दिया। इनके पास स्टॉक रजिस्टर तक नहीं मिला। इसके चलते पोषण आहार के आने जाने की कोई एंट्री या पंचनामा नहीं मिला। यही नहीं, बिना किसी प्रक्रिया के अधिकारियों ने फार्मों को पूरा भुगतान कर दिया। प्रदेश सरकार ने पोषण आहार की गुणवत्ता की जांच एक स्वतंत्र लैब से भी कराई। वहीं गड़बड़ियों के खुलासे के बाद राज्य सरकार ने आधी रात को सफाई दी है। इसमें लिपिकीय त्रुटियों को दोषी ठहराया है और कहा कि सीएम के निर्देश पर सुधारात्मक उपयोग पहले ही किए जा चुके हैं। वहीं घटिया राशन पर सरकार ने कहा है कि इसे प्रयोगशाला में भेजा गया था। जांच में गड़बड़ी मिलने के बाद भुगतान में पंद्रह फीसदी या अड़तीस करोड़ रुपए काटे गए हैं। तो ऐसी ही तमाम जानकारी के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।